कोशिश हमारी यही तोड़ेंगे मौन को और जारी रखेंगे संबाद संस्कारधानी जबलपुर से शुरू हो चुका है साहित का नया चैनल डाइनमिक संबाद टीवी आप भी आईए जुड़िये हमारे साथ अपनी रचना हैं हम तक पहुँचाईए ताकि आप भी विश्व के साहित पटल पर उभर सके आखरी में किवल इतना की कोशिश हमारी यही तोड़ेंगे मौन को और जारी रखेंगे संबाद मैं डॉक्टर वर्षा चौबे भुपाल से हैं मेरी पहली रचना है सागर की लहरें सागर की बल खाती लहरें मुझको अच्छी लगती हैं हर जीवन को ये लहरें एक नई प्रेड़ना देती हैं हर बार टकरा कर तीलों से आती जाती रहती हैं लगता है प्रितम प्यारे को कुछ मौन संदेशा देती हैं और टकराने से सर पक्थर पर कुछ नहीं ये पा सकती हैं तकराने से सर पत्थर पर कुछ भी नहीं पा सकती हैं फिर भी पागल चंचल लहरें प्यार उन्हीं से करती हैं रह के पास सदा किनारों के नहीं नदियां भी उनको पाती हैं इसलिए शायद नदियां भी सागर की लहरों में मिलती हैं इसलिए नदियां भी सागर की लहरों में मिलती हैं और सागर में भी शाय धर्दम इसलिए हलचल होती है सागर में भी शाय धर्दम इसलिए हलचल होती है विरह आग में जलकर मानो ये सर्वत्र विखरती है और खुद जलकर हम सबको नया जन्म ये देती है प्रेम नहीं है त्याग से बढ़कर ये संदेशा देती है सागर की बर्खाती लहरे मुझको अच्छी लगती है मेरी दूसरी रश्ना है हम कुछ समझ ना पाते है खुशियों के पल आते आते रुक से जाते हैं हम कुछ समझ ना पाते हैं सावन में तर बतर भीगना चाहत नहीं रही और स्वाती जल पीने को छुदा संकल्पित नहीं रही लेकिन गर्मी में मटका भी फुटा पाते हैं हम कुछ समझ ना पाते हैं और डगर मिली जो पीडाओं की उनसे ना खबराई दुख को गले लगाया हसकर आगे बढ़ती आई खड़े कट घरे में लेकिन फिर भी खुद को पाते हैं हम कुछ समझ ना पाते हैं और निस्ठाओं के बदले हमको मिले यहां आगात बस खोना ही साथ रहा आने की ना बात और मौसम से बदले रुख हम पहचान न पाते हैं हम कुछ समझ ना पाते हैं मैं अरद्य अत्वारी प्रियम अपने जाएं सापा टीवी में आपका सौगत कर्टिंस में कहानी कवीता और आजिनी ती के रहा हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए कोशे समझेए तो रिंगे मुन को जय रखेंगे जब बात